Hello everyone, welcome to electricaldose. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। Guys, SAIL Bhilai Steel Authority of India Limited SAIL Bhilai Chhattisgarh के प्लांट में रिक्रूटमेंट निकल के आई हुई है। टेक्निकल रिक्रूटमेंट है, नॉन टेक्निकल भी एक दो रिक्रूटमेंट है, मेडिकल वालों के लिए भी एक रिक्रूटमेंट है, डिप्लोमा वालों के लिए, बी बीटेक वालों के लिए, आईटीआई वालों के लिए रिक्रूटमेंट है, एक्सपीरियंस वालों के भी लिए रिक्रूटमेंट है, फ्रेशर्स के लिए भी रिक्रूटमेंट है। तो लगभग सभी ब्रांचेस के लिए भी यहाँ पर रिक्रूटमेंट आप सभी लोग को देखने को मिलेगी, फ्रेशर्स भी। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले जो भी वीडियोस हमारे रहे उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। इसके अलावा दोस्तों आप हमसे टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे के रखा है, तो उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट आप हमसे टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। गाइस, इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट डेट, सिलेक्शन प्रोसेस, जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें सभी के बारे में बात करने वाले हैं। तो थोड़ा सा पेशेंस बना के रखिएगा, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो को की स्पीड टू पॉइंट जीरो कर लीजिए ताकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा टाइम सेम हो, सेव हो सके। तो चलिए दोस्तों, मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। भिलाई स्टील प्लांट आप सभी लोग जानते होंगे बीएसपी के नाम से मशहूर है, एक महारत्ना कंपनी है सेल। उसके अंतर्गत सेल भिलाई प्लांट जो कि छत्तीसगढ़ में है, उसके अंदर रिक्रूटमेंट आई हुई है, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर दोस्तों B S P fifteen R C T T oblique twenty two twenty three dated सात ग्यारह दो हज़ार बाईस। चलिए यहाँ पर देखिए, सीनियर कंसल्टेंट की वैकेंसीज के बारे में हम बात नहीं करने वाले, हम डायरेक्ट टेक्निकल अपने चैनल के अकॉर्डिंग जो वैकेंसीज है उनके बारे में बात करने हैं। देखिए, ये जो manager, hydraulics maintenance, utilisation, deputy manager electrical, ये सब बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी है। अब इसके बारे में हम यहाँ पर अलग से चर्चा कर देंगे, ठीक है। Assistant manager BOE, assistant manager safety, जहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसी बीओई के लिए बारह है और दस सेफ्टी के लिए, ये भी बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी। अब देखिए एस थ्री ग्रेड मतलब डिप्लोमा वालों के लिए ग्रेड की बात कर लेते हैं, या एस वन माइन फोरमैन के लिए दोस्तों वैकेंसी है, टोटल सोलह वैकेंसी है माइंस फोरमैन के लिए, और सर्वेयर के लिए तीन वैकेंसी है। यहाँ पर डिप्लोमा ही रिक्वायर्ड है, लेकिन एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए। अभी फ्रेशर्स वाले भी इंतजार करें, फ्रेशर्स वालों के लिए भी वैकेंसी है। Operator cum technician electrical supervisor की टोटल यहाँ पर आठ वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा चाहिए, पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस एक साल का होना चाहिए। यूआर के लिए छः वैकेंसी, एससी के लिए कोई नहीं, एसटी के लिए कोई नहीं, ओबीसी के लिए दो कोई वैकेंसी नहीं, एक्स सर्विसमैन के लिए एक वैकेंसी है। इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखिएगा। माइनिंग मेट के लिए सत्रह वैकेंसी है, ब्लास्टर के लिए सत्रह वैकेंसी है। देखिए ऑपरेटर कम टेक्नीशियन बॉयलर की यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं टोटल फोर्टी थ्री वैकेंसीज हैं। इसके अलावा दोस्तों अटेंडेंट कम टेक्नीशियन बॉयलर के लिए तो ट्वेंटी थ्री वैकेंसी है, जिसमें यूआर की ग्यारह है। इसी तरह पोस्ट जो आपका कैटेगरी वाइज है वो अलग अलग दिया गया है। देखिए दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अभी इसका जो क्वालिफिकेशन है वो एक बार मैं डिटेल में चर्चा कर दूंगा पोस्ट वाइज, लेकिन फिलहाल अभी मैं नंबर ऑफ पोस्ट बता दूं। देखिए ओसीटी, ये फ्रेशर्स कहने, ओसीटी ट्रेनी मतलब ओसीटी ट्रेनी मतलब operator cum technician trainee, diploma वालों के लिए वैकेंसी एस थ्री ग्रेड की, ये फ्रेशर्स कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी है, जिसमें मेटलर्जी की नौ वैकेंसी है, मैकेनिकल की चार है, इलेक्ट्रिकल की चार है, इंस्ट्रूमेंटेशन की चार है, केमिकल की तीन वैकेंसियाँ आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं A I T T attendant cum technician trainee S one grade के लिए I T वालों के लिए वैकेंसी, फिटर के लिए सबसे ज़्यादा अट्ठाईस वैकेंसी, इलेक्ट्रीशियन के लिए पंद्रह, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए तीन है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए तीन है और हैवी व्हीकल ड्राइवर के लिए भी यहाँ पर पाँच वैकेंसियाँ हैं। तो गाइज़ ये रही बात आप सभी लोग के लिए जो फ्रेशर्स के कैंडिडेट है उनके लिए, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये एक छोटा सा नोटिफिकेशन है, इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आपको कैसे अप्लाई करना है, कब से अप्लाई करना है, ये सभी चीज़ें भी आप सभी लोग को इस वीडियो में डिस्कस कर दी जाएगी। देखिए जो सीनियर कंसल्टेंट की वैकेंसी, इस सब के बारे में हम नहीं बात करने वाले। मेडिकल ऑफिसर्स की वैकेंसी, आपके घर में कोई मेडिकल ऑफिसर एमबीबीएस करके रखा हो तो आप उन्हें बता भी सकते हैं। देखिए मैनेजर हाइड्रोलिक्स मेंटेनेंस के लिए बी बी टेक चाहिए मैकेनिकल डिसिप्लिन से, लेकिन यहाँ पर पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस सात साल का होना चाहिए। मैनेजर मैकेनिकल पावर इंजीनियरिंग के लिए भी सेम वही सात साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। मैनेजर इलेक्ट्रिकल के लिए भी आपका बी बी टेक होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल से सात साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। देखिए इन सब चीज़ों के थोड़ा सा हम कम बात करेंगे, लेकिन फ्रेशर्स की बात करें तो असिस्टेंट मैनेजर की जो वैकेंसी है वहाँ पर बी बी टेक चाहिए मैकेनिकल से, बी ओ ई की जो वैकेंसी है मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल या केमिकल या पावर प्लांट या प्रोडक्शन से, जहाँ पर आपका एक बॉयलर ऑपरेशन इंजीनियर का सर्टिफिकेट होना चाहिए by issued by central oblique state boiler board. ये असिस्टेंट मैनेजर के लिए भी सेम वही बी बी टेक चाहिए रिलेवेंट ब्रांच से। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों डिप्लोमा वालों के लिए। माइंस फोरमैन के लिए दोस्तों तीन साल का डिप्लोमा चाहिए माइंस फोरमैन में और एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए। सर्वेयर में दोस्तों उसी तरह डिप्लोमा इन माइनिंग और diploma in mining and mines में चाहिए, जिसमें भी दोस्तों एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए। ऑपरेटर कम टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल जो सुपरवाइजर की वैकेंसी है दोस्तों उसमें भी तीन साल का डिप्लोमा चाहिए। Having valid electrical supervisory certificate आपका माइनिंग में होना चाहिए। मिनिमम वन ईयर का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए और hauling maintenance S T N L T system वगैरह में। माइनिंग मेट में मैट्रिकुलेशन होना चाहिए दोस्तों। ब्लास्टर में की वैकेंसी यहाँ पे दी हुई है। देखिए अब डायरेक्ट हम ओ सी टी में बॉयलर ऑपरेशन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर थ्री इयर्स का डिप्लोमा चाहिए मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, केमिकल और पावर प्लांट से। यहाँ पर लेकिन एक चीज़ और रिक्वायरमेंट है दोस्तों, फर्स्ट क्लास का बॉयलर अटेंडेंस सर्टिफिकेट कंपिटेंसी चाहिए, जैसे मिनिमम अट्ठाईस अड़तीस साल के उम्मीदवार फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। एस सी एस टी को पाँच साल का इलेक्शन, ओ बी सी को तीन साल का age election. Attendant cum A I T T boiler operation के अट्ठाईस साल एज लिमिट दी गई है। इसमें यहाँ पे एज इलेक्शन रेस्पेक्टिवली ओबीसी को तीन साल का, एस सी एस टी को पाँच साल का मिलेगा। Matriculation with I T I in relevant trade from government recognise institute, second class second class boiler attendant certificate भी यहाँ चाहिए। देखिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों operator cum technician trainee S three grade की, जहाँ पर अट्ठाईस साल मिनिमम आपकी मैक्सिमम एज होनी चाहिए। यहाँ पर भी एज इलेक्शन मिलेगा। यहाँ पर आपका डिप्लोमा होना चाहिए, चाहे मैकेनिकल से फॉर्म करें, mechanical, metallurgy, chemical, electrical, instrumentation से। इसी तरह ए I T T के लिए दोस्तों अट्ठाईस साल एज लिमिट है। यहाँ पर भी आपका fitter, electrician, instrument mechanic, electronic mechanic से I T I होनी चाहिए। हैवी व्हीकल ड्राइवर के लिए जो वैकेंसी अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग की दोस्तों, वहाँ पर मैट्रिकुलेशन चाहिए with driving licence of heavy motor vehicle और एक साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए। Fire cum fire cum fire engineer driver के लिए दोस्तों यहाँ पर matriculation with with valid driving licence चाहिए और यहाँ पर भी एक साल का एक्सपीरियंस आप लोग को चाहिए। एज इलेक्शन मैंने आपको बता दिया पहले ही, एस सी एस टी को पाँच साल का, ओबीसी को तीन साल का और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी को दस साल का यहाँ पर एज इलेक्शन मिलने वाला है। तो नंबर ऑफ वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा है। अभी तो सेल ने दोस्तों बेसिक पे भी वगैरह इंक्रीज़ कर दिया और इसके बारे में मैंने अब कुछ महीने पहले ही वीडियो बना दी थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हुई तो आप देख लीजिएगा। सेल ने अपनी सैलरी बढ़ाई, Electricaldose सर्च कर लीजिएगा, सेल इंक्रीजेस सैलरी।
यहाँ पर देखिए फिजिकल स्टैंडर्ड्स कुछ दिया हुआ ई वन और ई फोर ग्रेड का। देखिए एस एस वन और एस फोर ग्रेड का अगर हम बात कर लेते हैं, जो एक्सेप्ट फायरमैन वाला, fire except the four post of fireman cum fire engineer driver, male के लिए मिनिमम हाइट एक सौ पचपन सेंटीमीटर, फीमेल के लिए एक सौ one forty three centimetre, weight forty five centimetre minimum होना चाहिए मेल के लिए, थर्टी फाइव सेंटीमीटर फीमेल के लिए। चेस्ट का measurement seventy five and seventy nine on expansion, और इसी तरह फीमेल के लिए सेवेंटी और seventy three on expansion. Visual parameter हम आ, सिर्फ एस वन ग्रेड की बात कर रहे हैं दोस्तों, मतलब डिप्लोमा वाले और आई टी वालों के लिए सिक्स बाई नाइन होना चाहिए बोथ आइज विद और विदाउट ग्लासेस। ये कुछ क्राइटेरिया दिए हैं आइज़ के, तो आप इन्हें से देख लीजिएगा खुद से भी। Fireman cum fire engine driver के लिए अलग से दिया गया है। देखिए सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं दोस्तों। अगर हम बात कर ले डिप्लोमा वालों के लिए तो पहले आपका सीबीटी टेस्ट होगा, इसके बाद आपका दोस्तों स्किल टेस्ट होगा। जो आपका सीबीटी टेस्ट होगा उसी उसी के हिसाब से फाइनल मेरिट यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए बनने वाली है। जो आपका स्किल टेस्ट होगा दोस्तों वो क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। देखिए दोस्तों ट्रेनिंग और उसकी बात कर लेते हैं तो जो आईटीआई वाले और डिप्लोमा वालों के लिए S one S three grade दोस्तों डिप्लोमा वालों के लिए है, जहाँ पर दो साल की ट्रेनिंग है, और एस वन ग्रेड आईटीआई वालों के लिए जहाँ पर एक साल दो साल की ट्रेनिंग है। पहले साल डिप्लोमा वालों को सोलह हज़ार सौ रुपये मिलेगा, दूसरे साल अठारह हज़ार तीन सौ। इसी तरह आईटीआई वालों को दोस्तों बारह हज़ार नौ सौ पहले साल मिलेगा और दूसरे साल पंद्रह हज़ार रुपये एज अ स्टाइपेंड मिलने वाला है। इसके बाद आप, आप एब्जॉर्ब हो जाएंगे ओ सी टी और या आप कह सकते हैं ए I T T, A I T पे, तो इसके बाद आपका बेसिक पे छब्बीस हज़ार के आसपास होने वाला है। फॉर्म फीस की बात कर लेते हैं दोस्तों। डिप्लोमा वालों के लिए फॉर्म फीस पाँच सौ है, बी बी टेक वालों के लिए सात सौ रुपये। प्रोसेसिंग फीस भी रखी गई है रिलेवेंटली। प्रोसेसिंग फीस देखिए बी बी टेक वालों के लिए दो सौ रुपये है एग्जीक्यूटिव पोस्टों के लिए, और डिप्लोमा वालों के लिए पाँच सौ रुपये प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग फीस के फॉर्म फीस के अलावा पाँच सौ रुपये और प्रोसेसिंग फीस दोस्तों यहाँ पर for S C S T and मतलब ये सिर्फ S C S T P W D category के लिए रखी गई है। और एस वन ग्रेड के लिए दोस्तों सिर्फ तीन सौ रुपये फॉर्म फीस देनी है, और अगर आप S C S T P W D category है तो सौ रुपये फॉर्म फीस है। मतलब ये जो प्रोसेसिंग फीस है दोस्तों वो S C S T P W D category और फिर डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए है। तो यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं बेसिक पे की, देखिए दिखा हुआ भी है कि जो ओ सी टी टी की पोस्ट है मतलब डिप्लोमा वालों के लिए वहाँ पर छब्बीस हज़ार छः सौ रुपये बेसिक, बेसिक पे है एस थ्री ग्रेड में, और आपका ए टी टी वालों के लिए पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये यहाँ पर बेसिक पे रहने वाला है। चलिए अगर हम और इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात कर लें, देखिए लास्ट में दोस्तों यहाँ पर एक starting date of online application form छब्बीस नवंबर से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहा है। सत्रह दिसंबर तक आप इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। तो ये एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है, जो भी कैंडिडेट्स फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं उनको जैसे ही इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होगा मैं आप सभी लोग को सूचित कर दूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करने का लिंक, इस पीडीएफ को डाउनलोड करने का लिंक सभी कुछ मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks watching this video, see you next time.